Hello my dear students, welcome back to your Maths class grade 1. So students, in this class we are going to begin with explanation part 3 of chapter number 9 subtraction up to 99. आज हम एक्सप्लेनेशन PART3 सीखेंगे चैप्टर नंबर 9 में, SUBTRACTION UP TO 99 में। सो, आज का टॉपिक है SUBTRACTION USING REGROUPING। स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने एडिशन का चैप्टर किया था। हमने क्या सीखा था कि एडिशन दो टाइप्स में होता है, राइट? एक विथआउट रीग्रुपिंग, एक विथ रीग्रुपिंग। विथआउट रीग्रुपिंग में हम सिंपल इजी वाले सम्स करते थे एंड विथ रीग्रुपिंग में हम कैरी वाले सम्स करते थे। SUBTRACTION में भी ऐसे ही होता है। SUBTRACTION में भी SUBTRACTION दो टाइप्स में होता है, with regrouping and without regrouping. Without regrouping means easy वाले सम्स होते हैं। अभी विथ रीग्रुपिंग में आपको क्या करना है, आपको बोरो करना पड़ता है, ओके। विथ रीग्रुपिंग वाले सम्स मीन्स बोरोइंग वाले सम्स। SUBTRACTION में अभी हम बोरोइंग वाले सम्स सीखेंगे, ओके। सो एग्जाम्पल 1 है SUBTRACT 17 फ्रॉम 35। क्वेश्चन में फ्रॉम है मतलब पीछे वाले नंबर में से आगे वाला नंबर माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। क्या है? 35 माइनस 17। स्टूडेंट्स, अभी हमने सीखा है जब भी हमें एडिशन हो या SUBTRACTION का सम करना हो, हमें हमारा सम ऑलवेज वंस में से स्टार्ट करना होता है। सो, यहाँ देखो 35 माइनस 17 में वंस में क्या है? 5 माइनस 7। स्टूडेंट्स, यहाँ एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? 5 जो है ना वो 7 से छोटा है। सो स्टूडेंट्स, 5 में से 7 तो नहीं जा सकते क्योंकि 5 तो छोटा है। सो, जब भी ऊपर वाला नंबर छोटा होता है, नीचे वाला नंबर बड़ा हो, तो हमें रीग्रुपिंग करना पड़ता है। इस सम में हम रीग्रुपिंग करेंगे क्योंकि 5 माइनस 7 पॉसिबल नहीं है। सो, हमें क्या करना है, हमें रीग्रुपिंग करना है। आपको पता है अभी मैं क्या करूँगी, 5 माइनस 7 पॉसिबल नहीं है ना, सो मैं इस 5 को 15 बना दूंगी। 5 को मैं 15 बना दूंगी, मैं 5 को कट कर दूंगी, इस 5 को मैं 15 बना दूंगी। अब मैंने इस 5 को 15 कैसे बनाया, आपको ध्यान से देखना है। देखो टेंस में है, पहले क्या था 3 टेंस, टेंस में क्या था पहले 3 टेंस। मैंने 3 टेंस में से मतलब 30 में से 10 ले लिए, 3 टेंस में से मैंने 1 टेन ले लिया, ओके। मैंने 1 10 5 वंस में ऐड कर दिया, सो 10 प्लस 5 बन गया 15। अभी हम इसे और क्लियरली समझेंगे। देखो पहले थर्टी फाइव कैसे बनता है? Three tens plus five ones. Okay, अब जहाँ मैम ने येलो कलर से लिखा है ना, आपको वहाँ पे आ जाना है, आपको वहाँ से अच्छे से समझ में आएगा। सो, मैम ने क्या किया, फाइव को फिफ्टीन बना दिया। कैसे फिफ्टीन बनाया? जो थ्री टेंस थे ना उसमें से वन टेन मैम ने ले लिया। सो, वहाँ पे क्या हो गया, टू टेन। ओके, मैम ने थ्री टेन को कट करके टू टेन लिख दिया। अब मैम ने जो वन टेन थ्री टेंस में से ले लिया उसको फाइव वंस में ऐड कर दिया। क्या किया, फाइव वंस में ऐड किया। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट लाइन में देखो, two tens plus ten ones हो गया। आपको पता है ना वन टेन मतलब टेन वंस होता है। जब हम वन को टेन टाइम्स ऐड करते हैं तब एक टेन बनता है। सो वन टेन को हमने क्या कर दिया, टेन वंस कर दिया। क्यों किया? क्योंकि हमने उसे वंस में भेज दिया। हमने क्या किया, थ्री टेंस में से एक टेन ले लिया, उस उस एक टेन को हमने वंस में भेज दिया, वंस में हमने उसे फाइव के साथ ऐड कर दिया। ओके, सो क्या बन गया वो, फिफ्टीन। ओके, नाउ अभी हम क्या करेंगे, फिफ्टीन में से सेवन माइनस करेंगे। फिफ्टीन में से तो सेवन माइनस कर सकते हैं ना, क्योंकि फिफ्टीन तो सेवन से बड़ा है। सो, जब भी हम सब्ट्रैक्शन करें ऊपर बड़ा नंबर होना चाहिए तो ही नीचे वाला नंबर सब्ट्रैक्ट हो सकता है। सो फिफ्टीन माइनस सेवन कैसे करेंगे, फिफ्टीन के फिफ्टीन को माइंड में बिठा देंगे, नीचे वाले सेवन के लिए सेवन फिंगर्स खोलो, इन सेवन फिंगर्स पे फिफ्टीन के पीछे वाले सेवन नंबर्स काउंट करने हैं। कौन से नंबर्स आते हैं फिफ्टीन के पीछे सेवन? सो फिफ्टीन के पीछे सेवन नंबर्स की स्टार्टिंग होती है। सबसे पहले आता है fourteen, then thirteen, then twelve, then eleven, then ten, then nine, then eight. So fifteen minus seven क्या है, एट। सो वंस में एट मैम ने लिखा है, राइट। नेक्स्ट देखो अभी टेंस में आ जाओ। टेंस में जो हमने टू टेंस लिखा है ना सर्कल में, उसमें से वन टेन माइनस करना है। ओके, टू में से वन चले गए तो क्या बचेगा, one ten. Okay, so thirty five minus seventeen होता है एटीन। मैम ने क्या किया, फाइव में से सेवन नहीं जा पा रहा था तो फाइव को मैम ने फिफ्टीन बना दिया। कैसे फिफ्टीन बनाया, बाजू वाले टेंस में से मैम ने एक टेन ले लिया, एक टेन मतलब टेन वंस, उन टेन वंस को मैम ने फाइव में प्लस कर दिया तो वो फिफ्टीन वंस बन गया। एंड थ्री टेंस को कट करके मैम ने टू टेंस कर दिया क्योंकि एक टेन बाजू में दे दिया था, right. So thirty five minus seventeen होता है एटीन। अब हम एक और एग्जाम्पल सीखते हैं। ओके, सो एग्जाम्पल टू है सब्ट्रैक्ट फिफ्टीन फ्रॉम फोर्टी। सो जब भी क्वेश्चन में फ्रॉम हो, पीछे वाले नंबर में से आगे वाला नंबर सब्ट्रैक्ट होता है। यहाँ है फोर्टी माइनस फिफ्टीन। सो देखो मैम ने लिखा है फोर्टी माइनस फिफ्टीन। अब हमें हमारा सम वंस में से स्टार्ट करना है। सो फोर्टी माइनस फिफ्टीन में वंस पे क्या है? ज़ीरो माइनस फाइव। अब स्टूडेंट ज़ीरो में से फाइव जा सकता है? नहीं जा सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि ज़ीरो फाइव से छोटा है। सो, हमें क्या करना पड़ेगा जब ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से छोटा हो? रीग्रुपिंग। क्या करना पड़ेगा? रीग्रुपिंग। हमें इस ज़ीरो को टेन बनाना पड़ेगा। देखो मैम ने ज़ीरो को टेन बनाए, ज़ीरो के आगे वन लगा देंगे। ओके, जो नंबर हो उसके आगे वन लगा देंगे। सो ज़ीरो है, ज़ीरो के आगे हमने वन लगाया तो वो टेन बन गया। ओके, टेन वंस बन गया ज़ीरो में से। अब देखो हमने ज़ीरो को टेन बनाया कैसे? हमने बाजू में जो टेंस है ना, वहाँ पे फोर टेंस थे पहले, देखो नीचे फोर है, उसको मैम ने कट करके थ्री कर दिया। देखो फोर में से एक टेन चला गया, फोर में से वन माइनस हो गया तो थ्री टेन बच गए। ओके, सो हमने थ्री क्यों किया? क्योंकि हमने एक टेन बाजू में दे दिया। आपको ध्यान रखना है जब भी हम एक टेन बाजू में देंगे तो हमारे पास कम हो जाएंगे ना। सो टेंस में फोर को कट करके हमने थ्री कर दिया। ओके, अभी हम SUBTRACTION स्टार्ट करते हैं। टेन माइनस फाइव है वंस में, अभी टेन में से तो फाइव जा सकता है, टेन माइनस फाइव होता है students five. Okay, so students tens में है three minus one. Three minus one कैसे करेंगे? किसी भी नंबर में से वन सब्ट्रैक्ट करो, आंसर एक नंबर उसके पीछे वाला। So three minus one, three के पीछे क्या आता है? Two. Okay, three minus one होता है टू। ऐसे ही फोर्टी माइनस फिफ्टीन का आंसर है twenty five. Okay, so forty minus fifteen is equals to twenty five. आज का टॉपिक था SUBTRACTION विथ रीग्रुपिंग। आपको घर पे ही अच्छे से स्टडी करना है। So thank you.